नमस्कार दोस्तों, आज का हमारा शीर्षक है जल, जिसे अंग्रेजी में Water भी कहते हैं। यह इस शीर्षक का पहला भाग है। इसका दूसरा भाग भी हमारे चैनल में उपलब्ध है। मैं आपसे विनती करता हूँ कि पहले भाग को देखने के बाद आप जाकर दूसरे भाग को भी ज़रूर देखिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं। तो सबसे पहले हम जल के बारे में कुछ आम बातें जान लेते हैं। जैसे इसे आम बोलचाल की भाषा में पानी या नीर भी कहते हैं, और यह आपने अपने घरेलू भाषा या फिर अपनी मातृभाषा में लोगों को प्रयोग करते हुए सुना भी होगा। जल का जो रंग होता है वह पारदर्शी होता है। इसका मतलब यह होता है कि अगर आप जल के आर पार देखना चाहें तो आप जल के आर पार आसानी से देख सकते हैं। जल पृथ्वी में बहुतायत में है और यह पृथ्वी की सतह का लगभग दो तिहाई भाग जो है वह जल या समुद्रों से ढका है। इसका मतलब यह है कि अगर यह हमारी पृथ्वी है और हम इसके तीन भाग करते हैं तो इसमें से जो दो भाग है उसमें सिर्फ जल आ जाएगा और जो बाकी का बचा एक भाग है उसमें बाकी का थल स्थल आएगा। अंतरिक्ष से देखने पर हमारी पृथ्वी ज़्यादा पानी होने की वजह से नीली दिखाई पड़ती है, इसलिए इसे नील ग्रह या ब्लू प्लैनेट भी कहते हैं। तो हम शुरू करते हैं कि हम जल कहाँ से प्राप्त करते हैं। तो सबसे पहले हम जल जो है नदियों से प्राप्त करते हैं, जैसे कि इस चित्र में दिखाया गया है। यहाँ पर एक नदी है और इसमें काफ़ी सारा जल है। इस जल को हम मोटर या अन्य साधनों से निकालकर अपने दैनिक जीवन में प्रयोग में ला सकते हैं। फिर आता है कुआं, जैसे यहाँ पर दिखाया गया है, यह एक कुआँ है तथा इसमें एक बाल्टी भी दी गई है। कुएँ से भी हम पानी निकाल कर प्रयोग कर सकते हैं। इसमें मोटर तथा अन्य साधनों का उपयोग किया जा सकता है पानी निकालने के लिए। फिर आता है हैंडपंप। हैंडपंप कुछ इस प्रकार दिखाई देता है। आ, इसका भी उपयोग हम कर सकते हैं पानी निकालने के लिए। इसका प्रयोग करने के बाद यहाँ से हमें पानी की प्राप्ति हो जाती है। फिर आता है बोरवेल। बोरवेल कुछ इस प्रकार दिखाई देता है। आ, यह भी कुएँ एवं हैंडपंप की तरह ही होता है, परंतु इसमें अंदर एक मोटर लगी होती है। अब इन तीनों में गौर करने वाली बात यह है कि इनमें जो पानी हम प्राप्त प्राप्त करते हैं वह पानी भूमि या ज़मीन के अंदर से निकलता है। तो जो पानी भूमि या ज़मीन के अंदर से निकलता है उसे हम ग्राउंड Water या फिर भूमिगत जल कहते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं।
तालाब और झीलें। तो यहाँ पर एक तालाब और झील दिखाई गई है। तो जैसे कि आप चित्र में देख सकते हैं और मैं उम्मीद करता हूँ कि आपने झीलें एवं तालाबें देख भी रखी होगी। तो यह बहुत खूबसूरत होती है और इसमें काफ़ी सारे जीव जंतु तथा पेड़ पौधे मछलियाँ भी होती है। यहाँ पर लोग अक्सर जाया करते हैं अपने अलग अलग कार्यों हेतु। फिर आती है वर्षा। वर्षा जैसा कि आप देख सकते हैं और आपने देखा भी होगा बारिश के मौसम में वर्षा होती है और यहाँ पर काफ़ी सारे ऊपर की तरफ़ बादल है तथा नीचे वर्षा हो रही है। बारिश के मौसम में हम छतरी का भी प्रयोग करते हैं, इसलिए यहाँ पर एक छतरी भी दिखाई गई है। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। इसके अलावा भी कई सारे पानी के स्रोत है जिनको हम बाद में देख सकते हैं। तो चूँकि हमने वर्षा के बारे में जाना, अब हम जानेंगे कि वर्षा आती कैसे है, वर्षा का जो पानी है कैसे आता है, बादल किस प्रकार से बनते हैं तथा अन्य पानी की नदियाँ जो है वह कैसे निकलती है इत्यादि। तो जल चक्र को समझने के लिए उससे पहले हमें कुछ अन्य बिंदुओं पर बिंदुओं की तरफ़ मुड़ना होगा एवं उन्हें समझना होगा। जल चक्र को हम दूसरी पार्ट या फिर दूसरे भाग में समझेंगे, उससे पहले हम कुछ बिंदुओं को इस पार्ट में या इस भाग में देखेंगे। सबसे पहले देखेंगे कि जल की तीन अवस्थाएँ कौन-कौन सी होती है, फिर वाष्पीकरण क्या होता है, फिर आता है संघनन, संघनन की प्रक्रिया क्या होती है, फिर हम देखेंगे बर्फ का जमना क्या होता है, बर्फ का पिघलना क्या होता है, और अंततः हम देखेंगे वाष्पोत्सर्जन की जो प्रक्रिया होती है वो क्या होती है। तो चलिए शुरुआत करते हैं जल की तीन अवस्थाओं के साथ। अवस्थाओं को अंग्रेजी में स्टेट्स भी कहते हैं। तो सबसे पहले जो हमारी अवस्था होती है वह तरल अवस्था होती है, इसे अंग्रेजी में लिक्विड स्टेट भी कहते हैं। इसमें हमारे आम दैनिक जीवन में इस्तेमाल किए जाने वाला पानी जो हम पीने के लिए करते हैं, नहाने के लिए करते हैं, वह आता है। जैसे कि आप देख सकते हैं इस चित्र में यहाँ पे नल की टोटी से पानी निकल रहा है तथा उससे हम हाथ हाथ धो रहे हैं। फिर आता है ठोस या फिर जिसे अंग्रेजी में सॉलिड स्टेट कहते हैं। तो इस अवस्था में बर्फ या हिम को रखते हैं हम और ये यहाँ पर एक, एक डब्बे के रूप में दिखाया गया है। यह बहुत ठंडी होती है, जैसे कि आपने कभी इसे छुआ होगा तो आपको प्रतीत हुआ होगा।
इसके बाद आती है गैस, ये गैसियस स्टेट। इसमें हम भाप या जलवाष्प को रखते हैं। इसको यहाँ पर छोटे बुलबुले के रूप में दिखाया गया है। तो चलिए अब आगे बढ़ते हैं। अब हम देखेंगे वाष्पीकरण क्या होता है। वाष्पीकरण को अंग्रेजी में इवोपरेशन भी कहते हैं। आपने अक्सर अपने घर में खाना पकते हुए देखा होगा और खाना पकते टाइम आपने ऐसे सफ़ेद भाप उठते हुए देखी होगी। तो यह जो सफ़ेद भाप भाप है यह कुछ नहीं बल्कि जलवाष्प है, जो पानी, जो खाने में जो पानी होता है उससे बनती है एवं वायु में विद्यमान हो जाती है। तो जब जल से वाष्प बनता है तो उस प्रक्रिया को हम वाष्पीकरण कहते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब हम देखेंगे संघनन। संघनन को अंग्रेजी में कंडेंसेशन भी कहते हैं। आपने अक्सर सर्दियों में देखा होगा कि किस प्रकार कांच से इस प्रकार से पानी की जो बूंदें हैं वह चिपक जाती है। तो ये जो पानी की जो बूंदें हैं ये कैसे चिपकती है? वायु में विद्यमान जो जलवाष्प होती है वह ठंडे कांच के संपर्क में आकर ठंडी हो जाती है एवं जो जलवाष्प रहती है वो जल में परिवर्तित हो जाती है और इसी प्रक्रिया को हम संघनन कहते हैं। मतलब वाष्प से जल बनने की प्रक्रिया को हम संघनन कहते हैं। चलिए अब हम संघनन एवं वाष्पीकरण को एक साथ देख लेते हैं एवं इन दोनों में अंतर भी जान लेते हैं। तो यहाँ पर हमने हमारा जल लिया है, जो नॉर्मल हम या आम जल जो हम पीने के लिए या फिर हाथ धोने के लिए उपयोग करते हैं। दूसरी तरफ हमने जलवाष्प लिया है जो वायु में विद्यमान होती है। अब अगर हम जल से वाष्प बनाते हैं तो इस प्रक्रिया को हम वाष्पीकरण कहते हैं। और अगर हम इसका उलट कर दे यानी वाष्प से जल बनाए तो इस प्रक्रिया को हम संघनन कहते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब हम जानेंगे बर्फ का जमना, इसे अंग्रेजी में फॉर्मेशन ऑफ आइस भी कहते हैं। तो जैसा कि इस चित्र में दिखाया गया है, यहाँ पर एक नदी है तथा नदी में बर्फ जम रही है बहुत अधिक ठंड होने की वजह से। तो इस प्रकार से यहाँ पर बर्फ जम रही है। तो पानी का जमकर बर्फ बनना ही बर्फ का जमना कहलाता है। फिर हम जानेंगे बर्फ का पिघलना यानी मेल्टिंग ऑफ आइस क्या होता है। तो यहाँ पर एक बर्फ का टुकड़ा दिया गया है तथा इसमें धूप पड़ने की वजह से धूप पड़ने की वजह से यहाँ पे यह पिघल कर एक पानी की बूंद में तब्दील हो रहा है। तो अगर बर्फ पिघल कर पानी बनती है तो इसे बर्फ का पिघलना कहते हैं।
तो आइए इसे भी हम एक साथ देख लेते तथा इन दोनों में अंतर जान लेते हैं। सबसे पहले हम जल लेंगे, जो कि हम नॉर्मल या आम इस्तेमाल करते हैं, तथा फिर हम बर्फ़ लेंगे। तो अगर जल जल बर्फ़ में बदलता है तो इसे हम कहते हैं बर्फ़ का जमना, या फिर जल जमकर बर्फ़ बनता है तो इसे हम कहते हैं बर्फ़ का जमना, जैसे कि हम आम बोलचाल में भी इसका प्रयोग करते हैं। फिर हम देखेंगे इसका उलट, यानी अगर बर्फ़ है वह पिघलकर जल बन जाती है तो उसे हम कहते हैं बर्फ़ का पिघलना। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब हम अब हम हमारा अंतिम बिंदु देखते हैं, जो है वाष्पोत्सर्जन। तो हमारी पृथ्वी में काफ़ी सारे पेड़ पौधे हैं। यहाँ पर हमने एक पेड़ लिया है और चूँकि हम जानते हैं कि पेड़ एवं पौधे ज़मीन से अपना पानी तथा बाकी पोषक तत्व प्राप्त करते हैं, तो इसी प्रकार से यह पौधा ज़मीन से पानी प्राप्त करता है तथा अपना भोजन बनाता है सूरज की रोशनी से। और जो अन्य बचा जो पानी होता है वह अपने विभिन्न अंगों में उसको संग्रह करके रख लेता है तथा उसके पश्चात जो पानी बच जाता है उसको वह वायु में उत्सर्जित कर देता है जलवाष्प के रूप में। जलवाष्प और वाष्प सेम होते हैं या फिर आ, दोनों ही एक ही चीज़ है। तो यह पेड़ पौधे जो होते हैं जलवाष्प को उत्सर्जित कर देते हैं। पेड़ पौधों द्वारा जल वाष्प का उत्सर्जन ही वाष्प उत्सर्जन कहलाता है। मैं आशा करता हूँ कि आपको ये सभी बिंदु अच्छे से समझ आए होंगे। अगले भाग में हम जल चक्र को अच्छे से समझेंगे। धन्यवाद।